देखिए, नीतीश कुमार जी सोए हुए हैं। नीतीश कुमार की सरकार तुष्टिकरण के चक्कर में है। नाग पंचमी के दिन जुलूस नहीं निकलेगा तो क्या मौन जुलूस निकलेगा क्या? ये भारत है, भारत की संस्कृति से ये भारत चलता है। और लोकतंत्र में भारत के जो धार्मिक लोग हैं, इनका सम्मान करना पड़ेगा। और नीतीश कुमार की सरकार पूरी तरह फेल्योर है, ना सुशासन दे सकती है, ना संरक्षण दे सकती है, सिर्फ तुष्टिकरण कर सकती है। ये तुष्टिकरण वाली सरकार है, इसी का उदाहरण है, चाहे वो आप मोतिहारी कहें, बगहा कहें, जो लोग सड़कों पर नारा लगा रहे हैं, अपने धर्म की पूजा कर रहे हैं, उस पर ईटा चल रहा है, पत्थर चल रहा है, कौन फेंकने वाला है? पत्थर फेंकने वाले कौन है? कार्रवाई करने का दम है क्या नीतीश कुमार जी में? ये तुष्टिकरण वाले लोग हैं, इनसे कुछ नहीं हो सकता है।
सुप्रीम कोर्ट में बिहार कास्ट सेंसस को लेकर सुनवाई हो रही थी। सॉलिसिटर जनरल के अकस्मात आज आने से जदयू हमलावर है, बिहार सरकार हमलावर है कि इससे भाजपा की मंशा दिख रही है और तो केंद्र सरकार भी चाहती है कि ये बिहार में कास्ट सेंसस में उनका पोल खुले।
देखिए, अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण वाला बयान है। न्यायालय की प्रक्रिया में जिस तरह हस्तक्षेप जनता दल यू के नेता लोग करते हैं, ये पोल खुल रहा है कि लालू जी को ये लोग सेटिंग करके जेल भेजवाए ना, यही है ना। ये कह रहे हैं कि लालू जी को हमने जेल भेजवाया था, ये सेटिंग किया था इन लोगों ने, ये उजागर करे ना। देखिए, कोर्ट अपना काम करती है, कोर्ट में कोई दूसरे का रोल नहीं है। और सॉलिसिटर जनरल को सुप्रीम कोर्ट ने पार्टी बनाया है, जानकारी तो होना चाहिए। सॉलिसिटर जनरल क्या पक्ष रखते हैं उसकी बात पर बात आएंगे, जाएंगे भी नहीं क्या? अरे ये लोग सेटिंग करके लोगों को जेल भेजवाते हैं, यही काम है लोगों का। जो नेता ये बोल रहे हैं ना, वो अपराधी के सबसे बड़े नेता हैं। अपराध यदि बिहार में होता है तो वही नेता के चलते होता है। पूरा अपराधी का संरक्षण देने वाला यही लोग है। नीतीश कुमार यही करते रहे। बिहार में किसको जेल भेजवाना है, उसको सजा से कैसे बचवाना है, यही काम है और कोई काम नहीं है। लालू यादव को पहले जेल भेजवाया, अब कहता हम बचा रहे हैं। अरे सार्वजनिक माफी मांगो ना, नीतीश जी को माफी मांगना चाहिए कि मैंने पाप किया, गलत किया, बिहार के खजाने को लुटवाने का काम किया, जेल भेजवाया, रेलवे घोटाला में जो कागज दिया इसके लिए माफी मांगता हूं। करे तो माफी मांगते नहीं है, कागज भी यही देते हैं। एफआईआर किसने कराया?
जनता दल यू के नेता ने। एफआईआर के बाद यू टर्न किसने लिया? जनता दल यू के नेता ने। पलटी मार इसी को कहते हैं। जनता दल यूनाइटेड सिर्फ पलटी मारना जानती है। अरे हम तो बावन से आरक्षण के समर्थक हैं। भाजपा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने दलितों को आरक्षण मिला तब समर्थन किया। ये क्या जानेंगे, नीतीश कुमार तो कपूरी विरोधी थे, कपूरी जी की सरकार के आरक्षण के विरोधी थे और भाजपा समर्थन कर रही थी, समर्थन करके बिल पास की। मंडल कमीशन आया, कांग्रेस विरोध कर रही थी और भाजपा बेरासी सांसद से समर्थन कर रही थी। इस देश में जब जब आरक्षण आया है, गर्व से कहता हूं कि भाजपा का समर्थन रहा है।